हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा चॉकलेट फ्लेवर का हाफ़ के जी का cake है और इसके लिए मैंने 100 ग्राम स्मूथ सा बैटर बना के इसको बेक करी हूँ। और ये मेरा 25 से 30 मिनट लगा था। और मैं चूल्हे पे बेक करती हूँ, मैं ओवन यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मेरे पास है ही नहीं। रहेगा तब का तब देखा जाएगा, लेकिन फ़िलहाल तो मुझे चूल्हा भी इजी ही पड़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। आप भी एक बार करके देखिए, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा उस पर करके। और मैं whipping cream में बहुत सारा गनाश डाली हूँ क्योंकि है ना मैं पहले नहीं व्हिप करी, मुझे है ना थोड़ा वाइट क्रीम का काम था, इसके लिए ना मैं यहीं पे सब मिलाई हूँ। और अपने बोर्ड के नीचे भी मैं कपड़ा रखी हूँ, उसके ऊपर whipping cream लगाई हूँ और फिर अच्छे से ही इसको शुगर सिरप से सोक करी हूँ। और इसमें मैं तीन लेयर करी थी क्योंकि हाफ़ के जी में मैं तीन करती हूँ, पाव के जी का रहता है तब दो करती हूँ क्योंकि पाव के जी में तीन लेयर होता ही नहीं है। अगर कर देती हूँ तो फिर वेट ज़्यादा हो जाता है। तो आप अपने हिसाब से कर लें। अगर आपका बंटू cake एकदम छोटू सा है तो उसमें शायद तीन हो जाए, मेरा पाव के जी का cake उतना छोटा नहीं रहता है। और इसको है ना मैं अच्छे से ही शुगर सिरप से मॉइस्ट करी हूँ, उसके बाद whipping cream लगाई हूँ, उसके बाद गनाश डाली हूँ। और इसमें मुझे सौ ग्राम गनाश लगा था और उसमें मैं पचास ग्राम whipping cream डालकर डबल बॉयलर पे मेल्ट कर ली थी। वैसे तो मैं डबल बॉयलर पे नहीं करती हूँ, आप लोगों के लिए बोल रही हूँ कि अगर आप नए नए होंगे, अगर आप डायरेक्ट चूल्हे पे कर लेंगे और ज़रा से भी मिस्टेक हो गई ना तो आपका चॉकलेट जल जाएगा, उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अगर आप नए नए हैं तो आप है ना डायरेक्ट मत करें, डबल बॉयलर पे करें, वो भी इजी रहता है, फट से होता है, कोई दिक्कत नहीं रहती है। और अगर आपको डायरेक्ट ही करना है तो लगातार अपना चम्मच उसमें चलाते ही रहना है। जैसे ही मेल्ट होने लगे ना, आपको लग जाए कि हाँ हो जाएगा तो आप हटा लें। थोड़ा बहुत रहेगा ना वो बाद में भी हो जाता है, गर्म रहता है ना तो इससे वो मेल्ट हो जाता है अच्छे से। और मेरा ये तीनों लेयर अच्छे से ही कंप्लीट हो गया है क्रम कोट करके। क्रम कोट कर दो ना तो जब ऊपर आप लेयरिंग करते हैं ना तो उसके ऊपर इसके क्रम्स नहीं आते हैं। अगर आप नहीं करेंगे ना तो फिनिशिंग के टाइम पे आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, अगर आप नए नए हैं तो। और उसके बाद है ना मैं पाइपिंग बैग में क्रीम भरी हूँ क्योंकि है ना मैं पाइपिंग बैग से ही लगाती हूँ। पहले शुरू में मैं नहीं लगाती थी तो, लेकिन अब है ना मैं पाइपिंग बैग से ही लगाती हूँ। आप लोग भी है ना अगर cake बनाना सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो ये स्टेप ज़रूर फॉलो करें, आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और उसके बाद इसको अच्छे से स्मूथ कर दी हूँ। और राउंड वाला रहता है ना तो स्मूदिंग का कोई टेंशन नहीं रहता है। और राउंड वाला अगर आप बना रहे हैं तो फिनिशिंग भी जल्दी होती है। और अभी तो ठंडी का मौसम चल रहा है तो आप लोग है ना अपना क्रीम उतना स्टेप भी मत व्हिप करें, उससे क्या रहता है ना फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है। अगर गर्मी का टाइम है तो आप अच्छे से व्हिप करें और अभी है ना थोड़ा सा कम करें, मौसम ठंडा है तो थोड़ा कम व्हिप करेंगे ना तो उससे फिनिशिंग में आपको ही इजी पड़ेगा। अगर आप ज़्यादा कर देंगे तो फिनिशिंग जल्दी नहीं आती है, चाहे वो राउंड वाला हो चाहे वो कोई भी शेप का हो।
मेरा तो ना पहले मैं ज़्यादा व्हिप कर देती थी तो फिनिशिंग में ना बहुत ज़्यादा दिक्कत आता था, फटाफट ऐसा लगता था। लेकिन है ना फिर मैं थोड़ा कम ही व्हिप करती हूँ, उससे है ना मुझे फिनिशिंग देने में काफ़ी इजी पड़ता है। और ये मैं अपना गनाश ऊपर छान कर कर रही हूँ, क्योंकि छान कर करने से ना फिनिशिंग अलग आती है। तो आप लोग भी ये स्टेप ज़रूर करें। हाँ अगर कभी ऐसा रहे कि आपको पूरा ही कवर हो जाएगा डिज़ाइन से तो आप नहीं भी छानेंगे तो चलेगा, लेकिन छान लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आप 100 ग्राम में 50 ग्राम में whipping cream डालेंगे ना तो ऐसे ही परफेक्ट आपका भी ड्रिप बनेगा। अगर आप ज़्यादा कम कर देंगे तो थिक हो जाएगा तो ड्रिप ही नहीं बनेगा, अगर पतला कर देंगे तो नीचे तक बह जाएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखें। और ये डिज़ाइन मैं सिंपल सा ही बनाई हूँ, लेकिन बहुत ही सुंदर लग रहा था। जब सामने से फ़ोटो आ जाता है कि मुझे ऐसा cake चाहिए तो हमारे सोचने की तो कोई बात ही नहीं रहती है, जो रहता है वैसे ही सेम बना कर देना रहता है। और इसमें है ना मैं तीन रोज़ बना दी हूँ और साइड में है ना ये वाला पेटल तो मैं अभी रिकॉर्डिंग के टाइम पे मुझे लगा कि ये ना मुझे आप लोगों के सामने शूट करना चाहिए था, उसी पेटल से ये बनाई हूँ, लेकिन थोड़ा अलग टाइप का फ्लावर्स है। आप लोग देखे ही होंगे अगर cake बनाना सीख रहे हैं, बहुत ईजी और सिंपल और सुंदर सा बनता है। फिर है ना इतना करने के बाद है ना मुझे लगा थोड़ा और कर दूँ, तो ये साइड में भी दो पेटल बनाई हूँ। आप अपने चॉइस अपने हिसाब से अपना cake decoration कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये cake पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना। और मैं सोची कि इसमें अलग कलर का लीव बना दूं, फिर मैं बोली अच्छा नहीं लगेगा, तो इसके लिए ना मैं वाइट कलर में ही बनाई हूँ लीव। उसके बाद है ना मैं सोची कि थोड़ा सा शाइनिंग शाइनिंग सा भी हो जाए, तो उसके लिए मैं सिल्वर स्प्रे करी हूँ, क्योंकि वाइट cake था ना तो मैं बोली गोल्डन अच्छा नहीं लगेगा, तो इसके लिए मैं सिल्वर ही करी हूँ। और आगे है ना नाम लिखना था तो वो नाम लिख दी हूँ। और थोड़ा सा चोको चिप्स में मैं सिल्वर डस्ट डाली हूँ और उसको है ना थोड़ा फ्लावर्स के आगे रखी हूँ और थोड़ा cake जो सामने फ्रंट पे था ना वहाँ पर रखी हूँ, आगे आप लोगों को ज़रूर दिखेगा। जिसके लिए cake बनाई थी उनका फीडबैक भी आया है, ये मेरे रिलेटिव ही हैं, उनके लिए ही मैं बनाई थी, उनको है ना बहुत पसंद आया। वो पर्सनल मुझे मैसेज करके भी बोले कि cake आपका बहुत अच्छा था, ये सुनकर काफ़ी अच्छा लगा। जब कभी हम cake बनाते हैं और सामने से सामने वाला तारीफ़ करता है ना, तो ये नहीं कि तारीफ़ सुनने की आदत है, ये कम से कम पता चल जाता है कि हाँ उनको मेरा cake पसंद आया। तो ऐसा आप लोगों के साथ भी होता है कि नहीं कि सामने वाला बोलता है तो आप लोगों को अच्छा लगे। अगर अच्छा लगेगा तो ज़रूर कमेंट करके बताना। और ये रहा मेरे cake का फाइनल लुक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.